तो यार आप सभी की भारी डिमांड थी BSNL Wings के ऊपर वीडियो लेकर आओ, तो फाइनली मैं वीडियो लेकर आ गया। तो यार कैसे हो आप सब भाई लोग, I hope कि आप सभी अपनी लाइफ बहुत अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। और सभी लोगों ने पोल में जो है काफ़ी ज़्यादा वोट किया था कि BSNL Wing के बारे में वीडियो लेकर आओ। आप सभी को समझना है कि BSNL Wing क्या है। वैसे तो इसको BSNL की तरफ से लॉन्च किए हुए चार साल हो चुके हैं, लेकिन फिर भी चलिए मैं आप सभी के लिए वीडियो लेकर आ रहा हूँ, क्योंकि यूट्यूब में इसके ऊपर इस टॉपिक पे बहुत ही कम वीडियो और काफ़ी ज़्यादा जो है वो कॉम्प्लिकेटेड वे में बताया गया है। तो मैं कोशिश करूँगा कि इस चीज़ों को सरल शब्दों में आप सभी के सामने जो है शेयर कर पाऊँ। अब बात करते हैं BSNL Wings क्या चीज़ है। तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि ये जो BSNL Wing है ये बेस्ड है VoIP। अब ये VoIP क्या है और इस पे किस तरीके से बेस्ड है। VoIP का मतलब होता है वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल। मतलब कि यहाँ पर क्या होता है कि हम आ, आप सभी को पता है कि इंटरनेट का इस्तेमाल हम सभी कर ही रहे हैं आज के डेट में, बहुत सारे इन्फॉर्मेशन गेदर करने के लिए, आ, बहुत सारे वीडियोस, मीडिया फाइल, सारी चीज़ें हम एक्सेस कर पाते हैं। तो इसमें हम क्या करते हैं कि हम अपने वॉइस डेटा को इस स्पेशल स्ट्रक्चर के फॉर्म में जो है वो ट्रांसफ़र करते हैं और इसी टेक्निक को कहा जाता है VoIP, यानी कि वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल। अब BSNL Wing डिफरेंट क्यों है? देखिए, अगर हमको इंटरनेट के थ्रू कॉल करना है तो हम व्हाट्सएप में यूज़ में ला सकते हैं, व्हाट्सएप में वीडियो कॉल एंड सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो व्हाट्सएप में क्या होता है कि अगर ये आप कॉलर है, यानी कि आपके पास एक व्हाट्सएप है और दूसरा एक फ़ोन है जिसमें आप व्हाट्सएप कॉल करना चाहते हैं, तो दोनों के पास सबसे पहला चीज़ जो होता है वो है कि दोनों के पास व्हाट्सएप होना चाहिए और दोनों में इंटरनेट ऑन होना चाहिए, तभी आप दोनों को जो है वो व्हाट्सएप के थ्रू कॉल कर पाएंगे, एक दूसरे से बातचीत कर पाएंगे, यानी कि कम्युनिकेट कर पाएंगे। लेकिन BSNL Wing एक ऐसी सर्विस है अपने आप में जिसमें कि आपको इंटरनेट की आवश्यकता होती है और सामने वाले के फ़ोन में इंटरनेट हो या ना हो उससे कोई मतलब नहीं है, आप सीधे उसके नंबर में BSNL Wing service का यूज़ करते हुए, इंटरनेट का यूज़ करते हुए आप जो है उनके मोबाइल नंबर पे कॉल कर सकते हैं। और यही सबसे बेहतरीन फैसिलिटी जो है वो BSNL की तरफ से निकल के आती है। अब थोड़ा सा और इस चीज़ को डीपली समझ लेते हैं। देखिए, कई ऐसे एरिया होते हैं जहाँ पे इंटरनेट तो बहुत अच्छा है, या फिर ऐसे बहुत सारे घनी आबादी वाला क्षेत्र है जहाँ पे सिग्नल का स्ट्रेंथ जो है बहुत ही ज़्यादा कम है। ऐसे में जो कॉल है वो हमको क्लियर वॉइस नहीं आ पाती। अगर हमें नॉर्मल कॉल की बात करूं या फिर हमको प्रॉपर वे में आवाज़ नहीं आ पाती, आवाज़ कट कट के आती है। लेकिन उस एरिया में अगर इंटरनेट अच्छा चल रहा है या फिर वहाँ पे आपने घर में हॉट स्पॉट या वाईफाई वगैरह सेटअप करके रखा है, यानी कि इंटरनेट कनेक्टिविटी अच्छी है, लेकिन कॉलिंग के लिए अगर मैं बात करूं तो वहां पे जो है वो डिस्टर्बेंस ज़्यादा है, तो ऐसे में काम आता है आपका BSNL Wings। अब देखिए, BSNL Wings आप जब यूज़ करेंगे तो इसके लिए आपके मोबाइल में सिम हो ना हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
आपको ज़रूरत होती है इंटरनेट की। अब ये जो इंटरनेट है वो आप कहीं किसी भी वाईफाई, कोई भी हॉटस्पॉट, चाहे वो आपका मोबाइल डेटा भी हो सकता है और साथ में कोई भी ऑपरेटर, चाहे वो जियो हो, वी हो या फिर आपका जो वो एयरटेल हो, कोई भी ऑपरेटर हो या खुद का BSNL हो, कोई भी ऑपरेटर हो, किसी भी ऑपरेटर का इंटरनेट आप यूज़ कर सकते हैं आप कॉल इनिशिएट करने के लिए। और ये जो BSNL wing की सर्विस है ये केवल आपके फ़ोन तक सीमित नहीं रह जाती, ये आपके फ़ोन में भी और आपके जो फैबलेट यानी कि फ़ोन प्लस टैबलेट जो डिवाइसेस है या फिर जो आपके कंप्यूटर या लैपटॉप जहाँ पे ऐप इंस्टॉल किया जा सकता है वहाँ पे भी आप इजीली इसको सेटअप कर सकते हैं। अब इसके बाद बात करते हैं कि आपको सबसे पहले जो ज़रूरत पड़ेगी कॉल इनिशिएट करने के लिए वो है आपको BSNL wing की सर्विस। ये आपको सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ होगी। इसके बाद जो दूसरा चीज़ होता है कि आपको SIP client या फिर बोल सकते हो एक SIP software अपने फ़ोन में या अदर डिवाइसेस में जो है वो इंस्टॉल करना होगा। ये यानी कि ये एक प्रकार का SIP client app होता है। अब मैं आपको आगे बता दूंगा कि कौन-कौन से SIP client app है जिसको आप अपने फ़ोन में, कंप्यूटर में या अदर डिवाइसेस में इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसके जरिए आप BSNL wing service का यूज़ करेंगे। वो आप इजीली अपने फ़ोन में सिंपल आपको ऐप में डायलर आ जाता है, उस डायलर में कॉल करेंगे, जैसे सिंपल हम लोग अपने मोबाइल में कॉल करते हैं और इंटरनेट का यूज़ करते हुए आप किसी भी नंबर पे कॉल कर सकते हैं। तो ये सबसे बड़ा बेनिफिट आपको देखने को मिलता है। अब बात करते हैं कि SIP client की जरूरत क्यों पड़ती है, तो नॉर्मली आप अपने फ़ोन में डायलर ओपन करते हैं तो वो जो है वो आपको नेटवर्क के थ्रू यानी कि जो भी आपके मोबाइल में नेटवर्क आ रहा है उसके थ्रू जो है आप कॉल इनिशिएट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जब आप BSNL wing की सर्विस यूज़ करते हैं और SIP client अपने आ, मोबाइल में जो है वो इंस्टॉल कर लेते हैं तो आप मात्र इंटरनेट की आवश्यकता होती है, आपके फ़ोन में सिम हो ना हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे फिर वो BSNL का सिम लगा हो आपके फ़ोन में या ना लगा हो। बात करते हैं यूजेस की कि जनरली हमको ये चीज़ कहाँ पे काम आता है। तो देखिए जैसे कि हम लोग फॉरेन में गए, ठीक है, तो फॉरेन में क्या होता है कि वहाँ पे जाएंगे, वहाँ पे सिम खरीदना पड़ेगा हमको, फिर वहाँ से सिम में जब हम लोग कॉल करेंगे तो रोमिंग के भी चार्जेस हमको बहुत सारे लगेंगे। लेकिन अगर हम इस तरीके से सेटअप कर लेते हैं तो हमको केवल किसी भी जगह पे इंटरनेट की आवश्यकता पड़ेगी कॉल करने के लिए, तो हम अपने देश में इजीली जो है वो कॉल इनिशिएट कर सकते हैं। अब रोमिंग के भी कुछ चार्जेस होंगे लेकिन वो चार्जेस बहुत कम होते हैं। अब बात करते हैं कि क्या BSNL wing service के लिए हमको कुछ रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, कुछ पेमेंट आपको करना पड़ता है, तो जी हाँ, आपको इसके लिए सबसे पहले वेबसाइट इसके लिए दिया गया है, आप मोबाइल से भी उस वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं, लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आपको सबसे पहले ये सर्विस परचेस करना होगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये एनुअल चार्जेस इसमें लगते हैं आपको एक हज़ार निन्यानवे रुपये में, यानी कि अप्रॉक्स ग्यारह सौ रुपये में ये आपको मिलता है रेगुलर इसका जो पैक है वो। इसके अलावा अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं या फिर स्टूडेंट हैं तो इसमें और भी छूट आपको दिया जाता है। साथ में अगर आप BSNL एम्प्लॉय हैं तो उसमें और भी छूट आपको मिलता है, लेकिन उसके लिए आपको एज अ प्रूफ उसमें सारी चीज़ें जो है वो डालनी पड़ती है। तो अगर आप जो है नॉर्मल सर्विस लेते हैं इसकी तो वो आपको बारह सौ संतानवे रुपये कुछ पड़ता है विथ जीएसटी अप्रॉक्स ये आपको इतने रुपये पड़ता है जो इसका रेगुलर पैक होता है। और ये एनुअल है, ओनली एक बार आपको ये वन ईयर का पैक आता है, एक बार बस आपको लेना है। तो इंटरनेशनल कॉलिंग के लिए भी आप इसमें सर्विस जो है सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर आप इंटरनेशनली जो है कॉल करना चाहते हैं या आप इंटरनेशनल कहीं बाहर गए हुए हैं तो। इसी के साथ जब आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो रजिस्ट्रेशन में आपको एक विंग नंबर भी जो अलॉट किया जाता है, जिसके जरिए आप जो है वो कॉल कर सकते हैं। और इसके साथ ही जब आप कंप्लीट रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो ईमेल के थ्रू आपको यूज़र आईडी एंड पासवर्ड, यानी कि यूज़र आईडी आप कोई भी एक रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो होता है वो आपको आता है और पासवर्ड आपको दिया जाता है। बाद में इस पासवर्ड को आप जो है वो रीसेट भी कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट काम आता है एसआईपी क्लाइंट इंस्टॉल करने का, जो कि आप अपने कोई भी डिवाइसेस में जहां पे आप इंटरनेट इजीली यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आपका लैपटॉप हो, टैबलेट हो या फिर आपका मोबाइल फ़ोन, वहाँ पे आपको एसआईपी सॉफ्टवेयर लगेंगे। बहुत सारे एसआईपी सॉफ्टवेयर है, जैसे कि ग्रैंड स्ट्रीम हो गया, Zoiper हो गया, इसके अलावा एक होता है जो कि लाइन फ़ोन, और इसके साथ ही BSNL wing. अगर आप BSNL wing open करेंगे तो वहाँ पे स्कैन बाय क्यूआर या फिर लॉगिन करने का देता है registered mobile number and password के थ्रू। तो ये जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पासवर्ड है, क्यूआर कोड, जब आप BSNL wing की सर्विस लेंगे तो वहाँ पे आपको आ जाएगा। आप वहाँ पे क्यूआर कोड के स्कैन करके भी सिंपली इसको जो है वो एंटर हो सकते हैं। BSNL wing जब आप ओपन करेंगे तो BSNL wing open करने के बाद आपको डायलर आ जाएगा, जहां पे आप कॉल कर सकेंगे इंटरनेट के थ्रू। इसके अलावा अगर सामने वाले के पास भी BSNL wing का ऐप है और अगर वो भी यूज़ कर रहे हैं तो उस उस कंडीशन में आप दोनों एक दूसरे से वीडियो कॉल में भी बात कर सकते हैं। अदरवाइज सामने वाले के पास इंटरनेट हो या ना हो, आपके पास इंटरनेट होना चाहिए, आप इजीली कॉल कर सकते हैं उनको, चाहे फिर उनका लैंडलाइन हो या फिर उनका मोबाइल फ़ोन हो और वो कोई भी नेटवर्क यूज़ कर रहे हो। अब विंग सर्विस के लिए आप क्या-क्या कर सकते हैं, तो आप ऑफलाइन तरीके से भी और ऑनलाइन डिजिटल केवाईसी के थ्रू भी जो है वो इसको, इस सर्विस को ले सकते हैं। इस तरीके से अगर देखा जाए तो इसके अच्छे बेनिफिट भी है, लेकिन साथ में मेरे को ऐसा लगता है कि एक हज़ार निन्यानवे रुपये तो आप देंगे ही देंगे। और एक चीज़ ध्यान रखें, काफ़ी लोगों का क्वेश्चन होता है कि एक हज़ार निन्यानवे रुपये जो हम लोग पे करेंगे या जो सर्विस लेंगे उसमें क्या हम लोगों को इंटरनेट भी मिलेगा क्या? तो ऐसा कुछ भी नहीं है, वो खाली सर्विस का है और इंटरनेट का जो डाटा है वो कटेगा। तो जी हाँ, आपका इंटरनेट का डाटा यूज़ होगा, आप कोई भी ऑपरेटर का इंटरनेट यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर डबल खर्चा यानी कि इंटरनेट का आपका यूज़ होगा, वहाँ पे डाटा आपका यूज़ होने वाला है। और दूसरा यहाँ पर जो है वो आपको तो सर्विस लेने के लिए एक साल के लिए जो ग्यारह सौ रुपये और टैक्स करके बारह सौ संतानवे रुपये आपको पड़ जाता है, उसका भी चार्ज आपको देना पड़ता है।
तो मेरे हिसाब से अगर आप बाहर हो, इंडिया से बाहर हो, तो ये चीज़ बहुत अच्छा है। अदरवाइज़ मुझे नहीं लगता, या अगर आपके तरफ नेटवर्क ख़राब रहता है, मतलब कि इंटरनेट अच्छा है लेकिन कॉलिंग वगैरह के लिए नहीं है, तो आपके लिए अच्छा है। बाकी मेरे हिसाब से इस चीज़ की ज़रूरत तो मुझे अभी नहीं दिखती, that's why अभी इतने ज़्यादा प्रचलन में नहीं है, लेकिन बाहर जगह ये चीज़ काम की ज़रूर है। अब बात करते हैं यार, ये जो वीडियो देखने के बाद ना आपके मन में हजारों डाउट आएंगे, तो हजारों डाउट का सॉल्यूशन ये है कि आपको नीचे कमेंट करके अपने सवाल पूछ लेने हैं। जैसे ही मुझे लगेगा कि एक पर्याप्त सवाल आ गए हैं तो मैं अगेन एक वीडियो लेकर आऊँगा, क्योंकि मुझे पता है एक वीडियो में डाउट क्लियर नहीं हो सकता, मतलब कि ये वीडियो किसी को समझ में आएगी, किसी को कॉम्प्लिकेटेड भी लग सकती है, तरह तरह की चीज़ें हैं। लेकिन BSNL wing simple चीज़ है, ऐसा कुछ बड़ा चीज़ नहीं है, लेकिन आपको शायद इसमें डाउट हो सकता है। सो अगर डाउट है क्या एसआईपी है, किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है, वो रजिस्ट्रेशन करके हमको दिखाओ, एसआईपी क्लाइंट क्या होता है उसको इंस्टॉल करके दिखाओ, तो वो सारी चीज़ें मैं लेकर आ जाऊंगा, लेकिन उसके लिए आपको नीचे कमेंट करके मुझे बताना होगा। और आज की वीडियो को मैं यहीं पर जो है the end करूंगा। मिलता हूं मैं आपको अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।